नमस्ते, अभिवादन आपका innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद बात करेंगे FUTURE GROUP की। FUTURE GROUP के स्टॉक्स में आज भयंकर खरीदारी आई हुई थी, नीचे के लेवल से वॉल्यूम के साथ खरीदारी आ रही थी और ये हमको एक सुगबुगाहट दे रहा था कि कुछ अच्छा हो सकता है और जो हुआ है इससे अच्छा तो कुछ हो नहीं सकता। डील हो गई है फाइनल, सेबी के द्वारा अप्रूवल मिल चुका है इस डील को जो रिलायंस और FUTURE GROUP के बीच में हुई थी। तो चलते हैं एग्जैक्टली एक एक डेटा आपके साथ डिस्कस करेंगे, फिर चार्ट पे भी एक्सप्लेनेशन देंगे। आपको मैं अक्सर ये बात कहता रहता हूँ कि चार्ट पर चीज़ें पहले से हो जाती हैं, पहले से पता चल जाता है कैसे। देखिए, न्यूज आई है लेट नाइट, ठीक है, 20 तारीख को लेट नाइट ये न्यूज आई, लेकिन आप देखोगे जब मार्केट की क्लोजिंग हुई उससे पहले ही, मतलब कि जो 20 तारीख को ट्रेडिंग हुई है उसी सेशन में ही स्टॉक्स जो है वो बढ़िया चार चार पाँच पाँच परसेंट ऊपर बंदी दिए हैं और छोटे मोटे वॉल्यूम के साथ नहीं, बड़े वॉल्यूम के साथ। अगर आप देखोगे एवरेज वॉल्यूम जो होता था उससे बहुत बड़ा, इवन दुगना ढाई गुना ज़्यादा वॉल्यूम हुआ है। चाहे आप फ्यूचर, अ, एंटरप्राइज लिमिटेड देखो, चाहे आप फ्यूचर रिटेल देखो, हर जगह एक बड़ा वॉल्यूम हुआ है। सबसे ज़्यादा बड़ा वॉल्यूम तो फ्यूचर एंटरप्राइज लिमिटेड में हुआ है। खैर, वॉल्यूम के साथ जब बाइंग आती है इसका मतलब है कि इंडिकेशन है पॉजिटिविटी का, स्टॉक में एक बढ़िया मोमेंटम आ सकता है पॉजिटिव साइड अगर उसमें बाइंग इनिशिएट हुई है। एक नॉर्मल किसी लेवल पे अगर स्टॉक ट्रेड कर रहा था, एक किसी सपोर्ट एरिया में या किसी एक मतलब होता है ना एक जोन बना लेते हैं स्टॉक्स। अभी हम एग्जैक्टली डिस्कशन समझ लेते हैं पहले हुआ क्या है जो ये स्टॉक्स भाग रहे हैं। हमारे सामने ढेर सारा डेटा है, एक एक चीज़ हम आपको समझाना चाहेंगे और ये वीडियो थोड़ी सी डिटेल्ड होगी तो आपसे मैं माफ़ी मांग रहा हूँ अगर वीडियो लंबी हो जाती है तो। हम शुरुआत करेंगे, एक एक चीज़ आपको समझाने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली चीज़ जो आपके लिए समझनी ज़रूरी है वो ये कि सेबी का अप्रूवल बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, क्योंकि अमेजॉन एकदम पीछे पड़ गया था हाथ धो करके कि ये डील किसी तरीके से ना हो पाए। और जब सेबी का अप्रूवल मिला है, समझिए कि एक चांटा है किसके मुंह पे, आपको पता होगा। हमारे सामने FUTURE GROUP और रिलायंस के बीच में जो डील हुई है वो फाइनल मोड पर आ चुकी है। अभी जो सिंगापुर में केस चल रहा है उसकी शुरुआत भी होगी जनवरी के आखिरी हफ्ते में, वहाँ पर सुगबुगाहट है। खैर, वो मामला अब बहुत पीछे चला जाएगा, मतलब वहाँ से अगर कुछ नेगेटिव न्यूज़ भी आती है तो कुछ बड़ा फ़र्क पड़ेगा नहीं। और आपने एक चीज़ ये भी देखी होगी कि डील जब फाइनल हुई, थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं उसके बाद आपसे ये बात कहेंगे। SEBI granted approval to the deal between Kishore Biyani led Future Group, यानी कि FUTURE GROUP और रिलायंस रिटेल के बीच में, जो कि मुस-, मुकेश अंबानी साहब लीड करते हैं, इनके बीच में जो डील हुई थी उसको 20 जनवरी को सेबी ने अप्रूवल दे दिया। अब इसका मतलब क्या है, अमेजॉन सर पटकता रह गया कहाँ पर, सेबी के द्वार पर कि भैया इस डील को मत होने दो, मत होने दो। लेकिन सेबी ने क्या कह के ये इस डील को फाइनल होने पर मुहर लगा दी, उसको हम यहाँ से समझ सकते हैं, ये जो हमारे सामने डेटा दिया हुआ है। लेकिन उससे पहले एक थोड़ा सा रिकैप आपको देना चाहेंगे कि 2020 में अगस्त के महीने में आप देखिएगा चौबीस हज़ार सात सौ तेरह करोड़ रुपए खर्च किए थे किसने, रिलायंस रिटेल ने, और FUTURE GROUP के रिटेल बिजनेस में अपना पैसा लगाने की बात कही थी। और यहाँ से FUTURE GROUP को बहुत बड़ी मदद मिल रही थी। जो वो कहते हैं ना कि जब सबकी किस्मत अच्छी हो, जैसे कि जो एम्प्लॉयज़ थे जो उनके अंडर में काम करते थे, इन सबकी किस्मत अच्छी थी, इसीलिए हर जगह से अप्रूवल मिल गया, नहीं तो मामला बहुत तगड़े से फंस सकता था। आगे बढ़ते हैं, अभी सेबी ने क्या कहा उसको हम समझ लेते हैं और बहुत ध्यान से समझिएगा। अमेजॉन क्या कह रहे थे उसको समझेंगे, सेबी ने क्या कहा वो समझेंगे, और FUTURE GROUP क्या कह रहा था वो सबसे ज़रूरी है, उसको तो समझना ही पड़ेगा हम सबको। अभी सेबी ने कहा कि जो भी आपने केस वगैरह यहाँ पर दिया हुआ है हाई कोर्ट का, सब मतलब सब कुछ मेल मिलाकर ये कह दिया सेबी ने कि इसको हम फाइनली हम भेज रहे हैं, अब मामला एनसीएलटी में जाएगा, honourable national company of law tribunal में। और आपको पता है कि अभी भी एग्जैक्टली सब कुछ क्लियर नहीं हो गया है, लेकिन समझिए कि 90% काम हो चुका है। अभी अपर सर्किट का ज़माना है। बस एक खुशी इस बार मुझे रहेगी कि जैसे पिछली बार आप लोग, आप लोगों को लोगों ने बोला था हाँ भैया साहब एएमओ लगा दो, इस बार मैं यही गुजारिश करूंगा लोगों से कम से कम एएमओ लगाने की बात ना करें, और इस बार इसीलिए बड़ा मोमेंटम भी एक्सपेक्टेड है। Let's see क्या होता है, लेकिन हम थोड़ा सा रिकैप आपके साथ करना चाहेंगे, इसको आप ज़रूर पढ़ के समझिएगा। अगर आप कहोगे तो इसको आगे हम एक्सप्लेन भी कर देंगे। बाकी इतना समझ लीजिए कि सेबी ने कहा company shall ensure that any future disputes, मतलब आने, आगे आने वाले जो भी मामले होंगे वो सब एनसीएलटी में डील होंगे। हम अपनी तरफ से कोई मतलब ऐसा नहीं है कि हमें कोई दिक्कत है इस डील से, कुछ भी नहीं है, हमें कोई तकलीफ नहीं है, इस डील को आप आगे लेकर, लेकर जा सकते हो। In light of the above we hereby advise that we have no adverse observation with limited reference to those matters having a bearing on listing, delisting, continuous listing requirements with the provisions of listing agreement so as to enable the company to file the scheme with honorable NCLT, SEBI further said. इसका सिंपल सा मतलब ये समझ लीजिए, सेबी कह रही है कि अब मामला जाए, जाए एनसीएलटी में, हमें कोई तकलीफ नहीं है, इस चीज़ को बढ़ने दीजिए, हम इसको अप्रूवल दे देते हैं। ठीक, अभी सेबी ने ये हमारे सामने बात जो कही, इसके पीछे उन्होंने क्या देखा? उन्होंने ये देखा कि अमेजॉन, सॉरी, जो FUTURE GROUP के मालिक साहब हैं वो क्या कह रहे हैं, according to FUTURE GROUP CEO क्या बोले थे कि वो तो ये यहाँ तक कह रहे थे Amazon wants FUTURE GROUP to languish, मतलब यहीं जहाँ पड़ी है वहीं सड़ती पड़ती रहे, मतलब आगे ना जा पाए, कंपनी का कुछ भला ना हो, अमेजॉन तो ये चाहता है। और क्या दुश्मनी अमेजॉन निकालना चाहता था वो मुझे नहीं पता। According to the FUTURE GROUP CEO साहब, his company reached out to Amazon 8 times. सोच कर देखिए, 8 बार अमेजॉन के पास FUTURE GROUP बोला कि भैया हमारी फाइनेंशियल कंडीशन सही नहीं है, हमें आपके सपोर्ट की ज़रूरत है, और अमेजॉन ने बिल्कुल एंटरटेन नहीं किया इस बात को।
आप यहाँ पर देख पा रहे होगे the e commerce giant however did not provide any major aid, मतलब कोई विशेष सहायता प्रोवाइड नहीं किया अमेजॉन ने, जबकि उनको पता था कि ऐसा कुछ चल रहा है कंपनी के साथ। वो अपना मामला लेकर बैठे थे कि हमारी फ्यूचर कूपन में हिस्सेदारी, हम इनडायरेक्ट आपके प्रमोटर बन गए हैं, तो हमसे बिना पूछे आप ये कैसे कर सकते हो। सेबी ने जवाब दे दिया, भैया हम कैसे कर सकते हैं, आपको जवाब मिल चुका है। ठीक है, अभी अगर आप इकोनॉमिक टाइम्स की बात माने तो आ, क्या कहा था FUTURE GROUP के मालिक साहब ने कि they could have provided as fund as funds, मतलब हम सबको, अस को, वो हमको फंड प्रोवाइड करा सकते थे, चाहे बैंक से लोन लेकर के कर सकते थे या अन्य तरीकों से भी हमें वो पैसा दे सकते थे और सारी चीज़ें उनके साथ चलती रहती, लेकिन वो ऐसा नहीं किए। क्यों नहीं किए? क्योंकि they want Future Group to languish, मतलब अमेजॉन चाहता था FUTURE GROUP बर्बादी की कगार पे और आगे बढ़ता रहे। एक बात जो यहाँ पर मतलब इस डील को फाइनल होने में बहुत मदद की, वो ये कि FUTURE GROUP के मालिक साहब ये कह रहे थे कि हम इतने एम्प्लॉयज़ को, इतने शेयर होल्डर्स को ध्यान में रखकर ये डील किए हैं रिलायंस के साथ, और Reliance deal was a saviour for us and the employees, stake holders, share holders and creditors, मतलब बैंकों के लिए क्रेडिटर्स, शेयर होल्डर्स, हम आप जैसे लोग, स्टेक होल्डर्स, मतलब ये समझिए कि सबकी बात हो रही है यहाँ पर। रिलायंस डील जो हुई फाइनल, इसमें सबका भला है। ऐसा जब सेबी के पास FUTURE GROUP ने कहा तो वहाँ से ज़्यादा चांसेस हो गए कि इस डील को अप्रूवल मिल जाए सेबी की तरफ से। सीसीआई अप्रूवल मिल गया, सेबी का मिल गया। अब जो होगा वो बहुत अच्छा होगा। चार्ट पर चलते हैं, उसी की खुशी हम इंजॉय करेंगे। अभी मैंने आपको चार्ट पर पहले ही बता दिया कि क्या हो रहा है। अगर आपको याद हो, मैं थोड़ा सा पीछे आपको लेकर जाना चाहूँगा, वो गलती आप दोबारा ना दोहराएं, फिर से एमओ ऐसे ना लगा दें कि आप इंजॉयमेंट लेते रहे। अभी मैं सिंपली दो तीन रिक्वेस्ट आपसे करूंगा कि जो लोग इतने समय से होल्ड किए हैं, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में भी आपसे कहा था कि FUTURE GROUP के स्टॉक्स को अगर आप यहाँ पर बेचोगे तो कर क्या रहे हो, यहाँ पर बेचने का बिल्कुल रेट नहीं है। और फ्यूचर रिटेल के चार्ट पे ही मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दिया था कि आपके सामने नीचे के लेवल पे सपोर्ट मौजूद है और जहाँ पर जिस प्राइस पे डील हुई थी, आप 150 प्लस की बात कर रहा हूँ मैं, उस प्राइस पर आपके साथ डील हुई थी, वहाँ पर भी लोग बड़े-बड़े टारगेट दे रहे थे। FUTURE GROUP, फ्यूचर रिटेल के 200, 250, हर स्टॉक में आपको बड़े-बड़े टारगेट दिए जा रहे थे। मैंने वहाँ पर आपको साफ-साफ मना किया था। आप में से बहुत से लोग होंगे जो पुराने होंगे, आपको याद होगा, याद होगा, तो अब वो गलती मत दोहराइएगा। जो लोग पेशेंटली होल्ड कर रहे हैं उनको इस खुशखबरी का मतलब इंजॉयमेंट लेने दीजिए। Let's see कि कहाँ तक मोमेंटम जाता है। लोग मतलब हार मान चुके हैं, हिरास गए हैं, वो क्या करेंगे? मतलब होता है ना कि एक पेशेंस की सीमा होती है। अभी जितने लोगों का भी रेट आएगा वो सब एग्जिट करने के बारे में ही सोचेंगे, कोई यहाँ पर बना नहीं, नहीं रहना चाहेगा। फ्रेश खरीदारी की सलाह मैं बिल्कुल किसी को भी नहीं देना चाहता, दो कारण से। पहली चीज़, अगर आप फ्रेश खरीदारी करोगे तो जो लोग पहले से फंसे हुए हैं आप उनको और फंसाने की कोशिश करोगे। क्यों? क्योंकि आप जैसे ही पाँच दस पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट पाओगे आप एग्जिट करोगे। ये नॉर्मल एटिकेट नहीं है किसी भी ऐसे स्टॉक में जो न्यूज़ बेस्ड हो उसमें कूद फांद के खरीदारी करना, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर आपको करना ही है तो आप बड़ा रिस्क ले रहे हो, इतना समझ के रखिएगा। आज जो पॉजिटिव न्यूज़ आई है कल को कुछ नेगेटिव न्यूज़ भी आ सकती है, क्योंकि जो स्टॉक न्यूज़ पे चलता है उसमें बड़ा इंपैक्ट होता है ऊपर नीचे, और पता है कि जब सेलिंग क्रिएट होती है तो कितनी बड़ी हो जाती है। खैर, यहाँ पर पॉजिटिव मोमेंटम बिल्कुल आना चाहिए। अब आपको मैं जाते जाते एक चीज़ बता देता हूँ कि जो ये मोमेंटम पहले से आ रहा है इस दिन या फिर आज की जो प्रीवियस डे की ट्रेडिंग हुई उसमें हम हमारे समझने के लिए पूरी की पूरी कहानी है कि सब कुछ सबको पहले से पता होता है। हमको न्यूज़ मिलती है एक दिन बाद, जिनको खरीदना होता है वो पहले से खरीद के बैठ जाते हैं, वो पूरी रैली एंजॉय करेंगे, हम सब एक मोहरे बनकर रह जाते हैं। इस कारण भी मैं आपको ऐसे स्टॉक से दूर रहने की सलाह देता हूँ। अब रियलिटी में हमको क्या करना है, हमको अगर हमने इतने समय होल्ड किया है तो हमको बिल्कुल बने रहना है, कम से कम अपने रेट के लिए, कम से कम छोटे मोटे प्रॉफिट के लिए, कम से कम जितना बैंक एफडी रेट देता है ब्याज उतना तो हम कमा कर ही निकलें अगर हमने इतने दिन होल्ड किया। क्योंकि अगर अन्य जगहों से आप कंपेरिजन करोगे इस स्टॉक का बाज़ार के मुकाबले बहुत सस्ता है। Let's see कि कैसा मोमेंटम आता है, आपको तैयारी बनाकर रखनी है। जाते जाते दो तीन बातें आपसे फिर से कहूँगा कि एएमओ वालों के चक्कर में मत पड़ना, बड़े टारगेट वालों के चक्कर में मत पड़ना। आपके पास स्टॉक है, आप अपने समझ बूझ कर रखे रहिए। हम एक और वीडियो लाएंगे इन डेप्थ एनालिसिस के साथ, किस स्टॉक की कैसी वैल्यू, क्या से, क्या सिचुएशन बनेगी आगे चलकर, उसको समझाएंगे। यहाँ पर हमने डील का डिस्कशन किया, आपके सामने रखा। देखो, कोई किसी का भला नहीं चाहता, मैं फिर से आपको जाते जाते यही चीज़ कहूँगा, ना रिलायंस हमारा आपका भला चाहता है, ना FUTURE GROUP सच में अपने शेयर होल्डर्स का भला तो चाहता नहीं, नहीं तो वो अलग सिचुएशन अलग तरीके से काम करते। उनकी मजबूरी थी कि शेयर होल्डर्स का नाम लेकर SEBI के पास जाओ, हाई कोर्ट में जाओ, जिससे कि आपको ज़्यादा बेटर अप्रूवल चांसेस मिल जाएं, आपको ज़्यादा वैल्यू दी जाए। और ये हमेशा होगा, एम्प्लॉयज़ की वैल्यू अलग लेवल पे चली जाती है। इसको आप जब समझ जाओगे तभी तभी इस बाज़ार में पैसा कमाना शुरू करोगे। जितने भी लोग होल्ड कर रहे हो आप सबको कॉन्ग्रेचुलेसन, एंजॉय कीजिए, राइड आएगी, उसमें फंसने की ज़रूरत नहीं है कि और पैसा डाल दो और पैसा डाल दो। एवरेज करना जब था तब था, बढ़िया सपोर्ट जहाँ था तहाँ था। अभी हमारे सामने चारा सिर्फ इतना है, हम एक रैली जो आने वाली है उसमें पार्टिसिपेट करें, अगर आती है तो, अगर नहीं आती है तो भी हमें अब एक बड़ा कॉन्फिडेंस मिल चुका है कि हम अपने स्टॉक तो इतने सस्ते रेट पर नहीं बेचेंगे। आगे जो वैल्यू एडिशन होता है इनके स्टॉक्स में उसको हम देखने की कोशिश करेंगे। फिर से वही होगा कि जो स्टॉक्स सब जाकर मिलेंगे फ्यूचर एंटरप्राइज लिमिटेड में, उसका एक बार के लिए रेशियो फिर से ऊपर आ सकता है। ये सब डिस्कशन हम बाद में करेंगे, अभी के लिए आप एंजॉय कीजिए, रैली आपको मिलेगी तो एंजॉय कीजिए। स्टॉक में कॉन्फिडेंस आपको मिल चुका है, उस बूस्टेड कॉन्फिडेंस के साथ आपको स्टॉक में बने रहना है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल पसंद आया तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलेंगे फिर से किसी अच्छी वाली वीडियोज़ में, तब तक के लिए हंसते खेलते रहिए यार। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।